पुनिया जी नमस्ते नमस्ते दन्यवाद भाई राजुल जी सम्मानिय प्रोप्सर रजिनी सरोड़ा साथ आधनिय चार्ण साथ सम्मानिय भाई गनेश जी और पूरी पूरी जो टीम है अमारे साथ जुड़ी भी सबसे पहले तुम्हें आज इस विशेश दिवस पे पूरी टीम को बदाई देता हूं आधनिय चेर्मेन साथ आज नागपूर में हैं और उनका एक अलग से बड़ा कार्यकरम था आज वो जुड़नी पाए तो मैं उनकी तरफ से भी पूरी टीम को बदाई देता हूं सुख कामना ये देता हूं बिचेतरवा सालम अपनी आजादी का मना रहे हैं देश में और आज संयोग वस हमारा जो है ये ये युनिर्सल युमन वैल्यूज की जो जो एक अलग या बीच जो बोए थे बिचेतरव थे पहले ये लगातार बिना किसी बादा के बादा आई विपदाएं आई कोरोना आया पिटनाईयां आई लेकिन ये जो कारवा है या जो ये एक एक लगातार प्रियास हैं इन प्रियासों के कदम कभी भी नहीं डगमगाए जब सुरुवात की थी आज से पीछे तरफते पहले कभी भी नहीं ये सोचा था कि ये इतना बड़ा काम जो है बारतिय सिक्षक सिक्षा के अमूल चूल परिवर्तन के लिए इतना बड़ा काम कर सकते हैं कि मैं रजनीश रोड़ा साफ से जुडा हुआ था बर्सों से जुडा हुआ था मैं चंदीगड में था आप पंजावटिक यूवस्टी के बई सांसर थे राजूल जी भी वहाँ पे आते थे आप भी पंजाव टिक निविल सी से जुड़े वे थे तो मैं अमेशार रजनीश जी के अंदर एक अलग सा जो है अलग से चैरे पे इनके चमक और इनका उर्जा मैं देखता था कि इसा इन में क्या है जो इतनी उर्जावान क्यों दिखते हैं इनकी चलने का और जो स्पीड और विजन मेकिंग जी तरह से देखता था तो निशित रूप से वो जो ताकत थी उनके अंदर वो मानुविय मुल्यों की ताकत ही थी जब मुल्य होते हैं मानुव जो है मुल्य हीन जब होता है तो उसकी ताकत भी छीन होती है जब उसके अंदर इसको संसकार कहते हैं या एक एक जीवन जीने का रास्ता जिसके लिए बिल्कुल साफ सुत्रा जो है जिसने बना रखा है कि ये मेरा जीवन का उद्देश है तो रजनी शरोड़ा साब जब NCC IP के अमारे जो इंडेक्शन प्रोग्राम के अध्यक्स बने पूरे देश के असी लाग बच्चे तकनीकी सीख्षा में असी लाग बच्चे और अब तो हमारी पकड़ जो है स्कूल तक बनती जारी है मद्यवर्देश से हमने शुरुआत की है पाई गनेश बगड़िया साब ने जो प्रजेंटेशन दिया मद्यवर्देश में पूरी टीम उनकी आई उनको सुना और उमीडेटली वो जो है इस कारेकरम के लिए वो त वहाँ पे एक एक राजकी है जो संस्थान बना और उसके अंदर अभी 50,000 वोलिंटियस इस तरह से अपने आप काम कर रहे हैं तो मद्यवर्देश अपने आप में एक उदार्ण बन गया देश के अंदर की मुल्य आदारीद शिक्षा जो है मुल्यों से जूडिवी और किस तरह से उसके प्रवाव एक एक जो है पून रूप से देखे जा सकते हैं तो मैं तो इस कारिकरम के लिए यह कहूंगा जो यह तरफ ते कि हमारी जहर में है पहले चोटा-चोटा जो भी प्रयास था पंजाव टेक्निकल इनिस्टियूशन था फिर यूपी में विने कि मैं अकेला ही चला था मैं तो अकेला ही चला था जानीवे मंजिल मगर लोग साथ थाते गए और कार्मा बनता गए अत्ती बड़ी लिस्ट आपने रजिनी सरौडा साब में जो है चार सो से ज्यादा हमारे साथियों की लिस्ट दिखाई है जो दिन रात इस कारिक में लग कर रहे थे तो उसमें ये बात आई कि ये सिर्फ चार सो सत्रह ही नहीं कूरा परिवार भी आपके साथ में है परिवार की टाकत भी इनके साथ में है और तबी इस से जो है इतना बड़ा कॉंट्विशन इसके अंदर मिल पा रहा है तो ये एक बहुत बड़ा कारिकरम हमने और उसी टाइम राष्टे सिक्षानिती भी आई 2020 में हमारी राष्टे सिक्षानिती आई राष्टे सिक्षानिती में वो ही बातें कही गई जो हमारे ये जो जो वोलेंटियस कह रहे हैं या राजु लस्ताना जी कह रहे हैं कि आदर निया चारंड साब कह रहे हैं वो ही बा कि जो भी उनके actions हो, जो भी actions हो, पहले तो उन actions में clarity हो, और उस actions से society के अंदर किस तरह से वो harmony ला सकते हैं, दुनिया के चेरों पर किस तरह से कुसी ला सकते हैं, किस तरह से एक मानो का दूसरे मानो से जो है, संबंद को मजबूत किया जा सकता है, मानो मानो का संबंद, मानो का अपने परिवार के साथ, संबंद, मानो का प्रकरती के साथ में संबंद, इस संबंद को कैसे मजबूत किया जा सकता है, यह बहुत बड़ी अलग अमारे जो है, इसमें जगी, बहुत अपन गती से इसमें अ ऐसे विद्यार्थी, गुनवान विद्यार्थी तियार करने का जो सपना है, जो सिरफ इसी चीज के लिए नहीं हो कि मेरे को जीवन में पैसा कमाना है, वो जो एक अंदी दोड जो देश के अंदर चल रही थी, इसे इस रूप से हमारी सिक्षा में, क्योंकि क्लिरिटी नहीं उनको कि सिक्षा कैसे लेनी है आपको, आपको पैसे कैसे कमाने है, आपको पैकेज कैसे लेना है, हम ये हमेशा सिखाते रहे, लेकिन ये कभी उसको ये नहीं बताया, कि आपको ये सिक्षा क्यों लेनी है, आपका ड्यूटीज क्या होगी, आपकी रेस्पोंस्टीज क्या ह अपने परिवार के पर्तिय आपकी भूमिका क्या होगी, आपकी एक-एक समाजी का दर्ष्टी कौन क्या होगा, आप से समाज जित्ती उम्मीदें लिये वे हैं विध्यार्ती से, आप किस तरह से जाके समाज में कोंट्रिब्वूट करोगे, आप अपने देश की दिसा और दिसा कैसे बदलोगे और देश दिसा नहीं ये देश तो इत्ता बड़ा है, 140 क्रोड के आबादी है और अमने दुनिया को रास्ता दिखाया है अगर आप अमारी इस्ट्री देखें तो अमने दुनिया को रास्ता दिखाया है तो वो रास्ते के उपर पूरे विश्यो को अगर सरक्राने के लिए ये हमारी युवा सक्तिक इस तरह से आगे बढ़ सकती है और मेरे को तो ये 400 से उपर जो आज अपने जो जो वलेंटियस काम करते हुए दिखे और जिस तरह से उपासना मेन अमारी जिस तरह से इन चीजों को अच्छे शब् जो है वो किसी गाओं के अंदर गए और गाओं के अंदर करें तो उस गाओं के अंदर किसी ने उनकी बात सुनना या उनके परती कोई जो आदर दिखाना किसी तरह का महाँ पे महाओल ही नहीं था गाओं में रात-रात रुके वहाँ पे और जाते टाइम उन गाओं के उसके बाद वो दूसरे गाउं में गए पांच किलो मेटर दस किलो मेटर दूर जो भी गाउं था उस गाउं के लोगों ने बहुत बड़ा जो है गुर्णानक देव जी का आधर किया, सत्कार किया, बहुत ही बहुत ही जो एक एक उत्सव जैसा माहूल उस गाउं के अंदर गुर्णानक देव जी जाने लगे, लोगों ने जो है उनसे आशिरवाद देने के लिए लोग आगे बड़े, तो गुर्णानक देव जी ने का कि आप लोग उजड़ो, आप लोग उजड़ जाओ, मेरा बगवान से यह प्रार्थन है कि आप लोग उजड़ जाओ, गाउ तो उन्होंने का बिल्कुल उजड़ जाओ, ताकि आप जैसे लोग जहां जाँगे, वो गाव, वो कश्वा, आप जैसे ही बन जाए, आप जैसे ही वेवार, आप जैसे ही सद्गुन जो है, आप लोगों में आ जाए, तो इस तरह से मैं ये जो आशिरवाद दे रहा हूं, य आप जगह जगह जो ही अच्छी चीज़ें, इनका पर चार पसार करो, मेरा ये आशिरवाद में दे रहा हूं, तो आज के दिन मैं भी इस अपनी टीम को जो है, जो AICT के साथ जो भी है, AICT तो देश की एक बोबी है, ऐसी देश के अंदर 30 बोबी है, और ये तो अपना त आप में, CDA, AICT, जहां पे भी है, हम लोग जाएं, तो हम लोग भिख रहे हैं, हम लोग उजड़े हमारा नेपाल तक जो है, जो जो हमारा नाम हुआ है, इवन बंगलादेश के लोग हमारे से जुड़े हैं, पाकिस्तान के लोग जुड़े हैं, चाहे जिते भी हमारे वे रास्टी शिक्षिया नीती के साथ में ये भी आया कि जो विद्यार्थी पास होके निकलता है, उसमें क्या-क्या सदगुन होने चाहिए, उस कुछ-कुछ गुन बना रखे थे, पर ज्यादा तर गुन जो है, वो रोबोटे रोबोट बनाने जैसे थे, विद्यार्थी को जो है, जो जो स्किल्स, जो है, कोर स्किल्स है, जो हाथ से काम करने की छम्ताओं वाली बात उसमें बता रखी थी, मांसिक रूप से सोचने की बात बता रखी थी, पर दिल को जोडने वाली बात जो है, सामाजिक सारोकार की बात कहीं पे नहीं थी, तो हमारी जो पूरी टी उसके टीम हमारे साथ में आई और सबसे इंपोर्टेंट ये था कि सिक्षा निती तो तब इंप्लिमेंट कर पाएंगे अपन जब अपने को क्लियर होगा कि बच्चा किस तरह का होना चाहिए उसमें क्या सद्गुन होने चाहिए तो उन सद्गुनों को भी अमारी टीम ने ज जो बने वही थे जो है कि उसके पास इंफोर्मेशन क्मुनिक्स टेक्नोजी की जो क्या-क्या कलाइए उसके पास में होगी वो नए सिस्टम को कैसे डिजाइन कर सकता है ये सारी चीजें उसके अंदर थी टीम में वो किस तरह से जो है अपने बागेदारी हो लेकिन अमारी जो टीम है जो उन्होंने जो उन्होंने सद्विंट जो परिवर्तन भी हो सकता है लेकिन में जो परिवर्तन होगा जो दिल से जुड़ने वाला बात है वो किसी भी तरह की सिक्षा हो उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा तो इन एट्रिबूट्स में जो हम लोगोंने सजे कि एक-एक जीवन का उद्देश्य क्या हो, उसके बारे में पूरून समझ जो है जीवन के बारे में क्या हो, जब वो निकले graduation करके, तो उसके पास ये धन होना चाहिए, संपती होनी चाहिए, कि ये जीवन का मेरा उल्देश है, इस पत्पे मेरे को चलना है, ये clarity बच्चे के दिमाग में लेके आना है, और जो अपन कहते हैं, अपन हम दो बातें कहते थे, AICT हमें साथ दो बात कहते थी, कि बच्चा technically sound हो, professionally competent हो, ये दो बातें करते थे हम, लेकिन अब हमारी जो रास् responsibility उसका behavior, अगर किसी समाज के अंदर किसी वेक्ति के आंखों में आंसु आते हैं, तो विद्यारती हमारा जो शिक्षा ले रहा है, उसकी आंखों में सबसे पहले आंसु आने चाहिए, कि मैं इसके आंसों को कैसे पहुंच सकता हूं, ऐसी सेहर देता उसके अंदर होनी चाह है कि परकरती से माना उपर नहीं हो सकता, जो है सब को सरवोपरी है वो परकरती है, परकरती की पूजा ही माना का करताव्य है, परकरती को परज़रू करना ही माना का करताव्य है, परकरती जिस सो रूप में है, उस सो रूप में ही इसको रखना है, इवन दोस माना गया, अगर इस तरह से करता था तो उसको भी उसी तरह की सजाती, जिसे एक साधान परजा का विक्ति करता है, तो परकरती के परती जो है, उसका जो परतव्य है, उसके बारे में बात की गई है, और एक जो मानो जो है, उसका कंड़क्ट जो है किस तरह से होना चाहिए, उसका विप हर वेक्टी को एक समानता का अधिकार जो जीने का अधिकार है, उसके अंदर हमारा बच्चा जो है, कैसे उनको स्टेंधन कर सकता है निये तव आती है, जब हम परकटि से दूर होते हैं, जब इसके साथ परकटि की साथ अणियाय करते हैं, हेल्थ हाइजिन की बात भी हमारे एट्रिबर्टि के अंदर है और हर आदमी को जीवन पर स्वस्त रहने के लिए क्या रिके हो सकते हैं? उसके उपर भी बात की गई है तो और सम्प के परति रस्पेक्ट सम्प के परति जो है एक एक अच्छा सा वेवार उसकी बात की गई है ऐसा मानो त्यार करने की कल्पना जस्त मैं एक छोटी सी कानी आपको बताऊँगा ऐसा मानो त्यार करने की कल्पना इसमें की गई है हमार और उनका बैठा अस ने tentaps मैं UMि खा वो जमीन पे बैठा, उसे डिजर्ट में बैठा और उसने जमीन पर लिखा कि आज मेरे सबसे आचशे दोस्त ने मेरे तपन मारा और ये रेट पे लिखे और अपने साथी के साथ चल पड़ा, कुछ दूर जाते जाते वो चीज बूल गए जो भी है, चलते चलते कें ऐसे एरिया में आगे जा काफी पानी था, तालाब था, गेरा पानी था, दोनों की कुछ नाने की इच्छा हुई, लेकिन जिस वेक्ति के थपड लगा था, वो वेक्ति उस तालाब में जब दोनों नारे ते लूडने लग गया, जब वो डूब रहा था तो दूसरा जो मजबूत साथी था, जिसने उसके तपड बार रहा था, उसने उसको तालाब से बार निकाला, उसके जान बचाई, तो उसने जिसके जान तो इस दोस्ते दोस्ते ने का जब थपड मारा मैंने आपके तब आपने मिटी रेिध पे जो है लिखा कि मेरे सब से अच्छे दोस्त ने तपड मारा मेरे को हट किया और जब मैंने आपको इस पानी से निकाला तब आपने पत्थर पे जो है उसके अंदर खुदाई की है एक तरह से इन शब्डों की ऐसा क्यों किया तो उसने का कि खराब चीजें जो है खराब बातें खराब विवार थोड़े समय के लिए जैसी व तबी ये देश का सवरूप बदर पाएगा तब ये अठ्रवीक हमारा जो सगेशन है और इसको मिनिस्ट्रियोjść में माला है Ministry of Education ने जब अपनी सारी सारी जो जो आउटकम सब सब तरह की सिख्षा के अंदर जो गतिविद्या उनको करनी है जब वो इस चीज़ का अध्यन किया तो इस चीज़ को उन्होंने इसी तरह से माना है जिस वरूप में अपने दिया है अगली स्लाइड भी इसमें है शायद मेरे इससे की होगी और जब हम टेक्निकल एजुकेशन में जब यह जो अमने इंडेक्शन प्रोग्राम की उनिवन वेल्यूज का सब्जेक्ट हमने पोर सब्जेक्ट लेके आए तो अमने देखा कि विद्यार्थियों की सोच और होता था उस टाइम उन बच्चों की चेहरों पे जो रोनक दिख्टिया सिक्ष्चों से उनका जो नए बच्चे थे स्कूल से आए वे ते कोलेज में पहली बार आए और हमारी सिक्षा विवस्ता में टेक्निकल एजुकेशन अलग अलग बांचे जहें कोई किसी ब्रांच म लेकिन इस इंडेक्शन प्रोग्राम ने ऐसी उनकी दोस्ती कराई ऐसे सम्मंध बनाए कि ऐसे लगता है कि वर्सा बच्चा वो 21 दिन से नहीं की साल से इस प्रांगण में रह रहा है ऐसा मावल अमने देखने को मिला लेसंशिप वापे मजबूत हुई उनकी सोच जो है उ बहुत बड़ा प्रिवार है उसने तो अपने आप उसको अपना प्रिवार बना लिया रेसंशिप ऐसी वी कि हमें रैगिंग के कैसे जब मैंने 2017 में आईच्टी जोईन किया था ज्यादा तर समय हमारे पास सिकायतें ऐसी आते थी कि एक बच्चे ने रैगिंग ली उसको है इस तरह से अट किया हम कमेटियां बेजते थे ज्यादा तर टाइम इस कमेटियां बेजने में ये रैगिंग को किस तरह से रोकें इस पे लगता था आश्या की बात है कि उसके बात जब ये इंडेक्शन प्रोग्राम हमारा सुरू हुआ जिसके अंदर यूनियुमन वैल किया तो ये जो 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 रिलेशन सीपिती मजबूत ही रैगिंग वगरा का नाम ही जो है उसके अंदर खतम होने लगया बच्चों में कमिटमेंट डिक्ता सिक्षक के परती जो उनका वेवार उनकी उतारता उनके जो संबंध है वो मजबूत होने लगे और अकेडमिक्स के जानी है उसके साथ से एंप्लोइबिलिटी भी बच्चों की इंक्रीज हुई है कमिटों 6-7 परिसेंट जो बच्चों के इंप्रू हुई है और यह लगता है कि जिसको अपन कहते हैं कि वह वह प्रोस्परेटी दंदानिये के निए प्रोस्परेटी जीवन जीने के तरीख जीवन जीने का जो एक आनन्द है, वो प्रोस्परेटी भी हमारे बच्चों के अंदर आई है, कि as a regulator मेरा विस्वास है इसके अंदर, शायद इससे एड्मिशन भी हमारे बढ़ रहे हैं, इवन एक उधारण जो है ट्रिपल आईटी में, एक हमारे एंप्लोई का, AI City का एंप्लोई है, उसके बेटे का ट्रिपल आईटी दिल्ली के अंदर एड्मिशन हुआ, अब जब एड्मिशन हुआ, लोग उसको कहने लगी कि यार आप UK उगरा क्यों नहीं जाते हैं, खैर ऐसा समय इस तरह से आया कि वहाँ पर उसी टाइम वो इंडेक्शन प्रोग्राम शुरू हुआ, एकात दिन बच्चा वो जो है चाहिए इच्छा नहीं थी, उसकी याँ इंडेक्शन प्रोग्राम में चला गया, वो प्रोग्राम चल रहा था, इंडेक्शन प्रोग्राम का उसने ये 15-21 दिन का स्लेबस देखा, एक्ट्विटीज देखी, जिसने जो सारा कुछ पढ़ा, फिर बाद में पता चला कि ऐसे मानुमूलियों पर हमारा जो है एक सब्जेक्ट भी है, उसने वहाँ पे, यूके में उस बच्चे ने अपने मा बावित होके, यहाँ पे टिपल आईटी में अडमिशन ले लिया, और वो बच्चा आप शायद मेरे साथ से थर्डी एर में अब एंटर हुआ है, बच्चा यहीं पर है, वो बहुत बड़ा योगदान देगा, तो एक तरह से बच्चों में स्टेबिलिटी भी आई है, पचास जार से उपर है, जो एक संस्तान से दूसरी में दूसरा दोजार रुपे देता था, पास वाला कॉलेज वाला वो टीचर यहाँ से छोड़ जो, उसमें चला जाता, कोड़ ओनार सिपलेता ही नहीं था, अब यह लगता है कि वो शिख्च्च्च भी इस तरह से जो है क्यों करते हैं, अब मेरे को लगता है नहीं जो पार्लेमेंट से ऐसा क्यूशन आता, नहीं कोई संस्तान से हमें आता कि कोई बच्चे ने स्युसाइट कर लिया, कोई एजुकेशन के प्रेसर में कोई उसने स्युसाइट कर लिया, या उसके दोस्त नहीं ते इस वज़े से से सुसाइड कर लिया, ऐसा हमारे पाल साब में उदारनी नहीं आ रहा है, तो ये एक बहुत बड़ा परिवर्तन मेरे को इसमें लेखने को मिलता है, अब इस कारेकरम को जो शुरुवात करने वाले थे, वर्सों से इसका जो बीज बोने वाले थे, जो एक हमारे पत्परदश प्रफसर रिसी राजबोर्ड साब, मैंने भी उनके साथ में सिख्षा लिये, मैंने भी जीवन, काफी जीवन मेरा जो इनके साथ जीए, तो दस साल तो मैं उनके साथ गुड़ा रहा, ये कोरोना की जब विप्दा आई देश के उपर, तो उनका कोरोना के अंदर जो है, य आवसानवा, वो इस दर्थी पे नहीं रहे, लेकिन उनका दिखायावा रास्ता, उनकी यादें, उन्होंने जो संस्कार में दिये हैं, हम ऐसे ऐसे महान महान देश वक्त को, महान निस्टावान व्यक्ती को, हमारी तरफ से जो है सर्दानजली देना जाते हैं, सब चिपर स सर्दानजली यह होगी, कि उनके नाम पे जो AICT ने फरवरी 2021 के अंदर एक डिजिजन लिया था, कि इनके नाम पे हम एक रास्ती आवार्ड देंगे, ऐसी संस्थानों को, जो इस मानुए मुल्यों की शिक्षा को ज्यादा अच्छे से इसको इंप्लिमेंट करेंगे, उन स स्थानों को हम जो है, अवार्ड देंगे, उसका एक परफॉर्मा तयार करने का काम जो है, कर रही है, जो AICT से देख रहे हैं, उनका भी इसके अंदर बहुत बड़ा कॉंटियूशन, सतत प्रियास करती है, बिना थके वे जो प्रियास करती है, बिना इरिटेट वे प्रिय का तयार कर रहे हैं, और जो अच्छे सस्थान जो देख के अंदर होंगे, उनको हम इसके तरुस मानित करेंगे, तो सोवा जो FTP हमारा आएगा, पच्छीस हफते बाद जो आएगा, उसको हम जो है, उस टाइम हमारा ये त्यार होगा, उस टाइम हम उमीद करते हैं, कि इनक बना दिया है, किस तरह से हमारी इस value-based education को हम आज चला रहे हैं, कैसे आगे चलाएगे, इवन इसके वर minor degree का, पार्तिय ग्यान परमप्रा पे भी, और universal human values पे भी, तो minor degree का, इसके अंदर concept लेके आ रहे हैं, उसके लिए भी काफी प्रयास करके, और जो अमारी उसके अंदर team होगी, जो उसके अंदर courses होगे, कैसे minor degree दी जाएगी, वो भी ये document जो है, वो तयार किया गया है, इसके लिए भी मैं पूरी team को बदाई दूँगा, और ये copy जो है, मेरे space में भी available है, बहुत सुन्दर जो है, बनके आई है, पूरी team का बहुत बड़ा प्रयास है, और ये बी एक जो है, हरे एक बच्चे के लिए, हरे एक teacher के लिए बहुत बड़ी help होगी, इस document के बाद में चाहिए, तो मेरी तरब से, फिर से स्वैसु कामना है, और ये document आज हम जो है, पूरे देश के शिख्याक के जो जो जुड़ेवे हमारे साथ ही है, उनको स्मर्पित करेग तो ये शुब अफसर है, आप सभी स्टेश्ट जनों की उपस्थिती है, और National Education Policy 2020 की अपेक्षा, आए इस सन्यों को यादगार बनाते हैं, और इस document release के साथ में, जिसका पूर्या सब ने अभी announcement किया, तो सभी लोग camera on करके, कारिया बजाते हुए, इस शुब अफसर को capture करने का एक सुब अफसर इसको अवेल करते ही, सभी से निवेदन, बहुत बहुत बढ़ाई सभी को, बहुत बहुत बढ़ाई, बहुत बढ़ाई, सभी से ये भी निवेदन कि ये document जरूर पढ़ी, आपके जो आप तक चित्टी पहुँची है, जो आप तक invitation पह हुआ है, इसको पढ़ें, आपके feedback की हम सभी को खिद से अपेक्षा रहेगी, तो कोटिशा, धन्यवाद, VCM सर, आपके आशिर वचनों के लिए भी, और आपके AICT के पूरी टीम के सत प्रयासों के लिए भी,